अस्सलाम friends, welcome to my YouTube channel. अभी मैं novel का पार्ट नंबर 51 स्टार्ट करने लगी हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। हान हवेली से निकलता वो अपनी गाड़ी में रखे अपने लैपटॉप पर शाह हवेली में लगे कैमरों की मदद से हर चीज़ का जायजा लेता हुआ कुछ सोचते हुए हान हवेली के मनाजिर लैपटॉप की स्क्रीन पर ऑन कर चुका था। वो Behram शाह था, हर चीज़ से बाखबर रहने वाला। उसके लिए हान हवेली के कैमरे तक रसाई हासिल करना कभी भी नामुमकिन नहीं था। हर मंजिल को बागोर देते हुए हुलिया के टेरेस और कमरे के बाहर के मनाजिर पर ठटका था। रिवर्स करते हुए वो एक सीन को कई बार चला चुका था, जिसे देखते हुए Behram शाह की स्याह आंखों में सुरी उतरी थी। चट्टानों पर चेहरे पर चट्टानों के साथ ही सजाए हुए लैपटॉप भटकने के अंदाज में सीट पर फेंकता वो डेरे के रास्ते जाती कार को झटके से मोड़ चुका था, क्योंकि लाइव रिकॉर्डिंग में बजाय नजर आता वो सीन आज का नहीं कल का था और कुछ सीन आज शाम के कुछ हिस्से का था जिसे बार बार रिपीट किया जा रहा था। गाड़ी को हान हवेली से कुछ फासले पर रोता वो झटके से नीचे उतरा था, मगर अब वो यकसर मुख्तलिफ लिबास में था। ब्लैक पैंट के साथ ब्लैक लेदर की जैकेट और हाथों पर ब्लैक ग्लव्स पहने वो नाक की सेहत में चलता हुआ हान हवेली के पिछले हिस्से के जानिब आया था। यहाँ पहुंचने तक वो अपने हैकर से कहकर हान हवेली के कैमरे दस मिनट के लिए बंद करवा चुका था। दीवार के करीब रुकते हुए Behram शाह ने ईद की निगाह दुहराई थी। फिर चंद कदम पीछे लेते हुए दीवार को देखते हुए वो भाग कर झटके से दोनों हाथ दीवार पर रखता हुआ दूसरी जानिब कूद चुका था। गिरने के बाद सुनते हुए जैसे ही गार्ड्स वहां भाग कर आया तो चंद सेकंड्स में ही Behram शाह वहां लगे दरख्त की ऊंचाई पर चढ़ते हुए मजबूत चौड़ी टहनी पर मुंह के बल लेटते हुए खुद को छुपा चुका था। गार्ड को नीचे आगे पीछे मुंडला कर वापस जाते देखकर Behram शाह ने सामने टहनी से कुछ फासले पर नजर आते कमरे के टेरेस को देखा था, जो कि दरख्त की टहनी से थोड़े नीचे था। तभी पंचू पंजू के बल होते हुए ज़ीरक निगाहों से आगे पीछे देखता हुआ वो किनारे तक आया था। हाथों को उठाए हुए होंठों पर जुबान फेरते हुए आंखों को छोटी करते हुए टेरेस पर टकाए दोनों बाजू को दाएं बाएं खड़ा किया था। थोड़ा सा डगमगाते वो एक कदम आगे बढ़ा था। अनाबी होंठों पर जुबान फेरते हुए Behram शाह के होंठों पर पुरइसरार मुस्कुराहट रेंकी थी। तभी एक लम्हे की ताहा किए बिना वो टेरेस पर कूद चुका था। टेरेस पर कूदते हुए Behram शाह कमरे में दाखिल होता हुआ वहां से बाहर निकला था। हुलिया के कमरे के बाहर आते हुए उससे पहले अंदर दाखिल होता हुआ सीढ़ियों से आती हुई लड़कियों की आवाज़ सुनता साथ वाले कमरे में जाते हुए दरवाज़ा लॉक कर चुका था। कमरे के अतराफ में नजर दौड़ाता हुआ खिड़की के पास आया था। बिना आवाज़ पैदा किए टेरेस का दरवाज़ा खोलते दबे कदमों से वो टेरेस में दाखिल हुआ था कि तभी साथ वाले टेरेस से आती हुई ठक ठक की आवाज़ पर Behram शाह ने मुट्ठियां भींचते हुए अपने इंतशार पर काबू पाया था। दीवार की ओट में होते हुए वो आगे बढ़ा था। सर दीवार से टकराए Behram शाह ने दूसरी जानिब लोगों की मौजूदगी महसूस करने की कोशिश की थी, मगर वहां वक्फे वक्फे से होती हुई ठक ठक की आवाज़ को सुनते Behram शाह ने होंठ का किनारा दांतों तले दबाया था। दोनों टायर्स के दरमियान बनी पतली सी दीवार पर उंगलियां फेरते हुए Behram शाह ने अपने हाथ वहां पर टकाया था, जिससे उसे अंदाजा हो गया था कि वहां जो भी था उसका ध्यान इस जानिब नहीं था। नजर सामने नजर आते हुए गार्ड की पूंछ पर टकाए Behram शाह ने गर्दन आगे करके टायर्स के दरवाजे की जानिब देखा था, जहां छह फुट से निकलता हुआ कद आवर आदमी जिसामत लिए पैंट शर्ट में मलबूस एक शख्स पुश्त किए हुए खड़ा था, जिसके दाएं हाथ में पिस्टल था, जिसे वह वक्फे वक्फे से दीवार और कभी दरवाजे पर मार रहा था, जबकि बाएं हाथ में गुलाब के फूलों का बुके था, जिसे देखते हुए Behram शाह के माथे की रगें तन कर वाज़ेह होने लगी थी। तभी अपना बायां हाथ दीवार पर टकाए Behram शाह झटके से छलांग लगाते हुए उस जानिब कूदा था कि सामने खड़े शख्स ने सरायत से रूह पलटा था।
घर चाहे खान का है, लेकिन इज़्ज़त शाह की है। दबे दबे लहजे में गुराका कहते हुए सामने वाले को समझने का मौका दिए बगैर Behram शाह ने आगे बढ़ते हुए अपना घुटना उसके पेट में मारा था, जिसे शख्स के हाथों में मौजूद दोनों चीज़ें नीचे गिरती। उससे पहले ही Behram शाह ने पिस्टल को पकड़ते हुए अपनी कोहनी उसकी रीढ़ की हड्डी में मारी थी कि वो मुल्क के मोबाइल नीचे गिरा था। नीचे गिरे फूलों को उठाते Behram शाह ने कहर भरी नजरों से देखते हुए साथ वाले टेरेस पर फेंका था। तभी नीचे गिरे शख्स ने हाथ बढ़ाकर कमला गमला उठाना चाहा तो Behram शाह ने खून आशाम नजरों से देखते हुए अपने जेब से इंजेक्शन निकालते शख्स के पलटने से पहले ही उसकी गर्दन में लगाया था कि गमला उसके हाथों से नीचे गिरकर टूटता, उससे पहले ही Behram शाह ने उसे पकड़ा था। लेकिन गमले से निकलती हुई मट्टी इर्द गिर्द फैल चुकी थी, जिसे होंठ बीच कर देते हुए Behram शाह ने गर्दन तिरछी की हुए ज़मीन पर लेटे हुए हाथ पाँव मारते शख्स को देखा था। आगे बढ़कर एक झटके से उसे अपने कंधे पर उठाते हुए वो दीवार से दूसरी जानब कूद चुका था। खुद भी दूसरी जानब आते Behram शाह ने अपनी पेशानी पर हाथ फेरते हुए अपने कहर भरी नजर से उस शख्स को देखा था। तभी आगे बढ़कर उसके बाद दाएं हाथ में दबोचते हुए उसका सर बुरी शिद्दत से ज़मीन पर मारा था कि खून फव्वारे के मन सर से निकलता जा बजा फैलने लगा था। बहते खून को देखते हुए Behram शाह का खून मजीद खुला था, इसलिए न जाने वो कितनी बार इस शख्स का सर ज़मीन पर मार चुका था। तभी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ को सुनते हुए Behram शाह के हाथ थमे थे। कर रहा हुए शख्स ने होंठों पर सख्ती से हाथ जमाए वो दूसरी जानिब मौजूद Imtisal खान के जाने का इंतजार कर रहा था, मगर कुछ देर गुजरने के बाद भी जब वो ना गए तो Behram शाह ने मजबूरन अपनी पॉकेट से मोबाइल निकालते हुए उसे कॉल मिलाए थे। मुंह के बल गिरे शख्स के सर से बहते हुए बल बल के खून को नजरअंदाज किए हुए Behram शाह ने उसकी पुश्त पर बैठते हुए सर को बालों से दबोचते हुए झटके से पीछे खींचा था कि वो शख्स बुरी तरह से तड़पते हुए नफी में सर हिलाने की कोशिश करता तो सर और जिस्म से उठती हुई टेसों को महसूस करते हरकत छोड़ देता। दरवाजे के बंद होने की आवाज़ सुनते हुए Behram शाह ने फ़ोन बंद किया और अपने फ़ोन से खान हवेली में कुछ देर पहले अपनी तैनात किए गए बंदू को बुलाकर इस शख्स को वो वहाँ से गायब करने का हुक्म देते वो दूसरी जानब कूदा था। मोबाइल पर Behram शाह की कॉल की नोटिफिकेशन देखकर Imtisal का दिल बुरी तरह से धड़का था। हाथ में मौजूद मोबाइल थामे डरते दिल से वो स्क्रीन पर नजर आते Behram शाह के नाम को देख रही थी, जो आजकल उसने हस्बैंड टू बी के नाम से सेव किया हुआ था। फोन लिए हुए आकर सोफे पर बैठ चुकी थी। उंगलियां चटाते हुए सामने टेबल पर रखे हुए मोबाइल को देखती वो अजीब कशमकश में थी। कॉल करूं या ना, उन्होंने क्यों की थी, या शायद गलती से हो गई हो, वरना वो दोबारा कर लेते। कॉल करके पूछ लूँ क्या? हथेलियों में चेहरा छुपाए टेबल के जानिब झुकते हुए उसे सवाल जवाब करते हुए आड़ में नफी में सर हिलाते हुए सोफे की पुश्त से सर कमर टका चुके थे। अभी कुछ ही वक्त गुजरा था कि मोबाइल के चंगाते हुए आवाज़ कमरे की खामोश फिजा में गूंजी थी, इसलिए उसी के साथ ही टेरेस के दरवाजे पर जोरदार दस्तक ने Imtisal खान को झुकने पर मजबूर कर दिया था। सीने पर हाथ रखती धक धक करते दिल से कभी वो मोबाइल और कभी टेरेस के दरवाजे को देख रहे थे। मोबाइल की स्क्रीन पर जगमगाते हस्बैंड टू बी को देखते हुए Imtisal खान ने झटके से हाथ बढ़ाते हुए कॉल अटेंड करते हुए फोन कान से लगाया था। Behram लहजे में तड़प लिए वो पुकारते हुए झटके से रखी हुई फूल बास्केट से छुरी उठाते हुए खिड़की की जानिब बढ़ी थी। अब बाहर जो भी था वो उसे छोड़ने वाली बिल्कुल भी नहीं थी। अपने डर को नजरअंदाज करते हुए मजबूत कदमों से चलती वो दरवाजे के सामने आन खड़ी हुई थी। दरवाजे पर होती हुई मुश्किल दस्तक पर Imtisal ने गहरी सांस लेते हुए मोबाइल कान से हटाया था, जहाँ से कॉल न जाने कब की कट चुकी थी। सोफे पर उछालते हुए झटके से कर्टन्स पीछे किए थे। सामने किसी को ना पाकर ग्लास डोर खुला था। अभी वो कुछ समय थी कि दाएं हाथ से एकदम कोई नमूदार हुआ था, जिस पर Imtisal खान ने आंखें बंद करते हुए पूरी कुव्वत से हाथ में थमी छुरी पर से उस पर वार किया था।
रिलैक्स शाह की जान, ये मैं हूँ, तुम्हारा बेहराम। वो जो सरप्राइज़ करने के चक्कर में छुपकर सामने आया था, अपनी होने वाली बीवी की बंद आंखों और हाथ में छुरी देखकर अभी संभलता कि वो उस पर वार कर चुके थे। तभी छुरी उसके दाएं बाजू को चीरती हुई गुजरी थी। उससे पहले ही इम्तिसाल खान दोबारा से वार करते बेहराम शाह दाएं हाथ को पीछे को होता हुआ इम्तिसाल का हाथ थामते उसके होंठों पर हथेली जमाए सरगोशनाना लहजे में बोला था, जबकि बेहराम शाह की आवाज़ सुनते इम्तिसाल खान की आंखें झटके से खुली थी।
आपको ऐसे नहीं आना चाहिए था शाह। Behram शाह के सामने टेबल पर बैठते हुए हाथ में फर्स्ट थामे हुए फर्स्ट एड बॉक्स को उसके जानिब बढ़ाते हुए कहा तो Behram शाह ने होंठ का किनारा दांतों तले दबाते हुए शोख नजर से Imtisal खान को देखा था। मैंने अंदाज़ा लगाया है कि इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप शाह हो या कोई तीस मार खान। अपने ज़ख्म की जानिब बढ़ते हुए Imtisal खान के हाथ को अपने हाथ में थामते हुए हल्के से झटका देते हुए अपनी जानिब झुकाया था। इस पर सुर पड़ते हुए Imtisal खान ने Behram शाह की शो स्याह चमकती आंखों में देखा था। क्या मतलब? अपना खुश्क पड़ता हुआ हलक तर करते हुए हाथ छुपाने की कोशिश करते हुए सरगोशी से भी कम आवाज़ में इस्तफसार किया तो Behram शाह के मूछों तले से अनाबी होंठों पर मुस्कुराहट रेंगे। बीवी बीवी ही होती है, कोई शाह भी हो तो उसे भी घुटने टेकने ही पड़ते हैं, फिर वो चाहे बाहों का हार पहना कर इस्तकबाल करे या फिर छुरी से वार करे कि बंदे को कबूल करना ही पड़ता है। नज़र हैज़ल हनी आंखों से सिरकते हुई लाल बिखरे चेहरे से होती हुई लाइट पिंक लिपस्टिक से सजे हुए होंठों पर आकर रुकी थी तो Behram शाह को अपने गले में कांटे से चुभते हुए महसूस हुए। हाथ को झटका देते हुए Imtisal खान को अपने जानिब खिसकाया था, जबकि बाएं हाथ से फर्स्ट एड बॉक्स थामते हुए टेबल पर साइड पर रखते हुए हाथ Imtisal खान के दाएं जानिब टेबल पर टकाया था। अगर इतनी मजबूरी में कबूल करना पड़ा है तो ना करें, मैंने कौन सा अदालत में दरख्वास्तें लिख डाली हैं कि बंदे को हर हाल में कबूल ही करना है। नहीं करना तो ना सही, मैंने कौन सा रोज़ फूलों के या फिर बाहों के हार लिए इस्तकबाल करने के लिए दरवाजे में खड़ी होने वाली हूँ। अपने चेहरा पड़ते हुए Behram शाह के गर्म सांसों की तपश से सुर पड़ते हुए चेहरे का रुख बदलते हुए मुंह बसों का कहा तो Behram शाह ने गहरी नज़र से Imtisal खान को देखा था। तभी Imtisal खान को समझने का मौका दिया बगैर बाजू से थामते हुए ड्रेसिंग टेबल के सामने लाकर खड़ा किया। बाएं जानिब हाथ कंधे से थोड़ा नीचे लगे कार्ड को देखते हुए Behram शाह ने Imtisal खान को देखा था, जो उंगलियां चटाते हुए शर्मिंदा नजर से Behram शाह को देख रही थी। शाह, तकलीफ होगी आपको, क्या कर रहे हैं? Behram शाह के हाथ थामने पर Imtisal खान ने पलकें उठाकर उसको देखा था, लेकिन जब Behram शाह ने Imtisal खान का हाथ अपने ज़हन पर रख कर दिया दबाया तो Imtisal खान ने फटी फटी आंखों से उसको देखा था। जो तकलीफ मुझे इस दिन हुई थी Imtisal खान, उस तकलीफ के आगे कुछ भी नहीं है। सियाह आंखों की चमक पल में गायब हुई थी। आंखों में उतरी सुर्खी और चेहरा चाहे चट्टानों से साथ ही देखते हुए Imtisal खान ने नासमझी से Behram शाह को देखा था। आइंदा तुम्हारी ज़ुबान से मैं किसी गैर मर्द की तारीफ ना सुनूं, ना ही तुम्हारी आंखों में किसी और के लिए सताइश देखूं। मोहब्बत में तुम्हारा दिया हुआ हर ज़ख्म सह सकता हूँ, मगर मोहब्बत में रत्ती बराबर क्या नाम की भी शराकतदारी बर्दाश्त नहीं करता था। मैं इस बात का इतराफ़ करता हूँ कि मैं Behram शाह Imtisal खान पर दिलो जान से फ़िदा है। मैं तुम्हारे लिए किसी भी हद तक जा सकता हूँ। अगर तुमने इम्तिसाल खान, अगर तुम मुझसे दूर हुई तो यकीन रखो कि Behram शाह सब कुछ तबाह कर देगा। दायां बाजू इम्तिसाल खान की कमर पर साथी तक टकाते हुए अपने लहजे में चट्टानों से साथी लिए हुए एक एक लफ्ज़ चबाकर कहते हुए वह इम्तिसाल खान के रोंगटे खड़े कर चुका था। अपनी रीढ़ की हड्डी तक सुनसुनाहट महसूस करते हुए इम्तिसाल खान ने अपनी सांस रोके थे, जबकि Behram शाह ने चेहरा झुकाते हुए इम्तिसाल खान के वजूद से उठती हुई दिलकश खुशबू को अपनी रूह तक उतरता महसूस किया था। तने तासरात ढीले पड़े थे तो होंठ का किनारा दांतों दबाते हुए शोख नजरों से इम्तिसाल की हैरत से फटी आंखों को देखा था। इम्तिसाल खान को यक टक अपनी जानिब देखता पाकर आंख दबाई तो इम्तिसाल खान सटपटा कर पीछे हुए थे और मैंने भी आपके बारे में बिल्कुल ठीक अंदाज़ा लगाया था। Behram शाह के सीने पर हाथ रखकर पीछे देखते हुए नाक सुखा कर कहा तो Behram शाह ने आईब्रो उचका कर इम्तिसाल खान को देखा था, जो वो यूं सजी संवरी उसके दिल पर बिजलियां गिरा रहे थे। यही कि आप सिर्फ शक के हद तक सोबर और शरीफ हैं, अंदर से पूरे फ्लर्ट और ठरकी हैं। दोनों हाथों में लहंगा उठाए हुए टेबल के जानिब जाते हुए मुंह बसों का कहा तो Behram शाह ने घूर कर इम्तिसाल खान को देखा था, जो कार्टन पर डिटोल लगाए Behram शाह के जख्म पर रख चुके थे। बाकी की मरहम पट्टी घर जाकर कीजिएगा शाह साहब, होने वाली बीवी के हाथ से जख्म मिला है, कुछ देर उससे खून रसे तो इतना तो बनता है ना। मोहब्बत में तो इंसान जख्म का प्याला पी जाता है, ये तो फिर एक छोटा सा जख्म है। उंगली को जख्म के इर्द गिर्द दायरे की सूरत में ट्रेस करते हुए नजर उठाए हुए Behram शाह की आंखों में देखते हुए सरगोशी नुमा लहजे में कहते हुए आंख दबाकर आंख दबाकर हल्का सा जख्म दबाया था तो Behram शाह ने बागौर इम्तिसाल खान के चेहरे को देखा था, जहां कुछ देर पहले जख्म पर हाथ रखते वक्त तकलीफ के तासरात इसी वक्त कहीं भी नहीं थे। उनका किनारा दांतों दबाए हुए गर्दन तिरछी करते हुए बाजू को देखा था, जहां से खून रसना फिर से शुरू हो चुका था। जहर के प्याले का भी सोच लेंगे, लेकिन कल ये शाह मोहब्बत का जाम पीने का इरादा रखता है, बस उसकी तैयारी कीजिएगा। इम्तिसाल खान को समझने का मौका दिया बगैर अंगूठे को इम्तिसाल खान के होठों पर फेरते हुए सुरख बखेर कर मैंने हेस लहजे में कहा तो इम्तिसाल खान कान की लो तक सुरख पड़ते हुए झटके से पीछे हुई थी, जैसे देखते हुए Behram शाह ने बामुश्किल अपना कहकहा जब्त किया था और फिर एक गहरी निगाह इम्तिसाल खान के सर पर डालता वहां से निकलता चला गया था, जबकि इम्तिसाल खान ने आगे बढ़ते हुए टेरेस का दरवाज़ा बंद किया था। माशाअल्लाह, हमारी पलवशा तो चांद का टुकड़ा लग रही है। पलवशा के सर पर प्यार करते हुए मोहब्बत भरे लहजे में कहा तो पलवशा ने शर्मा कर सर झुकाया था। लेमन कलर का खूबसूरत शरारा पहने हुए जिस पर गोल्डन और ग्रीन कलर का काम था, दिलकशी में इजाफा कर रहा था। सर पर ग्रीन कामदार वाइट दुपट्टा सजाए, हाथों में बड़ा बड़ा का मेहंदी लगाए, पठानी नक्कूश वाले गुलाबी चेहरे पर लाइट मेकअप किए हुए हमदार पलकों की ओर में गहरी नीली आंखों को छुपाए उनका किनारा दांत दबाती हुई शहजादों सा शहजादियों सा हुस्न लिए वो नजर लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रहे थे। समरीन बेगम ने बागौर पलवशा खान के मासूम चेहरे से रोशन चेहरे को देखा था। वह मासूम थी और मुतली भी सबसे मुतली, उनमें हुस्न के अलावा भी ज़रूर ऐसा कुछ था कि नज़र उसके चेहरे से हटने से इनकारी हो जाती थी। उसके समंदर सी गहरी नीली आंखें या कुछ और कुछ था जो राज था, कुछ तो था जो सामने आना ज़रूरी था। उसका चेहरा मासूमियत लिए हुए था, मगर उसकी आंखें कुछ और कह रहे थे, कुछ ऐसा कि वो जो समझ नहीं पा रही थी। हलीमा खुद नहीं आई अपनी इकलौती बहू के लिए मेहंदी लेकर। मुक़द्दस बेगम की आवाज़ पर समरीन बेगम ने चौंक कर उनको देखा था, जो उनके पास से गुजरते हुए आगे बढ़कर पलवशा के सर पर प्यार कर रहे थे। आना था, लेकिन खान हवेली की बहू मेहमान बनकर गई थी और उनकी वो उनकी मेहमान नवाजी में मसरूफ़ है और पलवशा सिर्फ हलीमा की ही बहू नहीं है, मेरी भी है। शाह हवेली की बहू है। हलीमा आए या मैं, एक ही बात है। समनी बेगम नरम लहजे में गोया हुई तो मुकद्दस बेगम ने हनकोरा भरा था, जबकि मुबीन बेगम ने कमरे में दाखिल होते हुए सलाम किया तो समनी बेगम ने आगे बढ़कर उन्हें गला लगाया था, जिस पर वो जज्बात होते हुए गले लगकर पलवशा की जानिब बढ़े थे। कश्यप, हमारी दूसरी बेटी को तो बुलाओ, मैं उसे भी देख लूँ कि मेरे बेहराम की दुल्हन कैसी लग रही है। सारा वक्त तो मेहमानों को मिलने में लग गया, अब रस्म तक रुकना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल है, इसलिए Imtisal को ले आओ ताकि उसे देखकर फिर हम निकलें, वहाँ भी सब इंतज़ार कर रहे होंगे। समनी बेगम सब पर बैठती हुई कश्यप बेगम से मुखातिब हुई तो उन्होंने दरवाजे की जानिब देखा था। बस लड़कियों को भेजो, आ रही होगी। कश्यप बेगम ने मुस्कुरा कर जवाब देने पर मुकद्दस बेगम ने कीना तो नज़र से उन्हें देखा था और फिर एक नज़र पलवशा पर डालते हुए कमरे से निकलते चले गए थे, जिसे कश्यप बेगम के साथ समनी बेगम ने भी मुकम्मल नज़रअंदाज किया था। शाम हर सू अपने पर फैलाए हुए थी। डूबते सूरज की सुर्खी अंधेरे में ढलते हुए आसमान पर बिखरी हुई थी। सरसब्ज़ पहाड़ों के दरमियान से बहते नीले पानी का शोर बरपा करता हुआ पानी का बहाव चट्टानों से टकराता हुआ आगे बढ़ता जा रहा था। तभी इन पहाड़ों शोर शराबा करते हुए पानी के बहाव में किसी की दिलकश हंसी गूंजी थी। तभी ब्लैक पैंट के साथ ही सफ़ेद खून आलूदा शर्ट पहने हुए दीवाना वार भागते हुए वो इस हंसी की आवाज़ पर रुका था। जाना करबज़दा आवाज़ में वो दारा था कि वो गूंजती दिलकश हंसी थम गई थी। हर तरफ खामोशी छा गई थी। तभी तेज़ हवाओं के सरसराने की आवाज़, पानी के तेज़ बहाव की आवाज़ मज़ीद तेज़ हुई थी। अपने खून आलूदा हाथों को नम आंखों से देते हुए वो फिर आगे की सिमत बढ़ा था। तुम्हें पता है बलाज ला इलाज मर्ज कौन सा होता है? कानों में सरसराती हुई आवाज़ गूंजी। उसके कदम जैसे ज़मीन से जकड़े थे, कुछ कलमें जैसे कांटे से चुभते हुए महसूस हुए थे। गहरी रात ही सियाह आंखें सुर्ख हुई थी। अन्नाबी होंठ कपकपा कर सर्दी से पेवस्त हुए थे। इश्क ला हासिल की चाह फिर से सरगोशी गूंजी थी और फिजा में गूंजते हुए वो दिलकश हंसी लम्हा ब लम्हा दूर होती जा रही थी। बिलाल शाह नबी में सर हिलाते हुए झटके से पलटता दीवाना हुआ उसके जाना पड़ा था। तुमने मुझसे सब छीन लिया बिलाल, मैं कभी माफ़ नहीं करूँगी। हुरिया शाह की सिसकती आवाज़ पर वह झटके से रुका था। पूरा जिस्म पसीने से शरबूर हुआ था। आंखों में बेयकीनी लिए उसने पलट कर हुरिया शाह को देखा था जो घुटनों के बाद ज़मीन पर बैठी थी। उंगली से लकीरें खींचती बेआवाज़ रो रही थी। कदम बुरी तरह से डगमगाए थे। वो लड़खड़ा कर चंद कदम पीछे हुआ था। नज़रिया हुलिया के झुके सर से होते हुए बेचैनी से अतराफ में घूमती उस आवाज़ को ढूंढ रही थी। अभी वो कदम हुलिया के जाना बढ़ा था कि उसका वजूद हवा में तहलील होता हुआ गुम हो गया था, जिसे देखते हुए बिलाल शाह ने अपनी बाल मुट्ठी में जकड़े थे। इश्क ला हासिल की चाह फिर से उसे वही आवाज़ गूंजी तो इस बार वो दीवाना वार इस आवाज़ के पीछे भागा था। आसमां पर बिखरी हुई सूरज की सुर्खी स्याही में डल चुकी थी। हवाओं के शोर में इजाफा हो चुका था। तभी बिलाल शाह के कदम रुके थे। अपने इर्द गिर्द घने दरख्त देखते हुए उसकी नजरें दरख्त से टेक लगाए बैठी सिबका शाह के बीके चेहरे पर गई थी, जिसे देखते हुए बिलाल शाह गहरा सांस लेते हुए घुटनों के बाद ज़मीन पर बैठा था। सिबका अभी उसको पुकारता कि हर तरफ अंधेरा छा गया था। हर चीज़ स्याही में डूब चुके थे। उठ जाओ बलाज, ये सोने का टाइम नहीं है। Behram शाह ने बिलाल शाह के कंधे को हिलाते हुए कहा था तो इसने नींद में डूबी हुई आंखों का बामुश्किल खुला था। नजरें Behram शाह के चेहरे से होते हुए अतराफ में घूमी थी। वह झटके से उठ बैठा था। पूरा जिस्म पसीने में शरबूर था। दिल की धड़कन मामूल से ज़्यादा मामूल से ज़्यादा थी। तुम ठीक हो?
बिलाल शाह को सर हाथ में गिराए देखकर Behram शाह ने तशवीश ज़दा लहजे में पूछा तो उसने सर असबाब में हिलाया था और फिर गहरी सांस लेता हुआ उठ बैठा था। चेहरे पर दोनों हाथ फेरता हुआ वो खुद को कंपोज कर चुका था। तुम्हें लगता है कि तुम सरदार ज़रगाम खान के कमरे के कैमरे बंद करवाओगे तो उसे पता नहीं चलेगा? ऐसा नहीं हो सकता, वो सब जानता है। वो ये भी जानता है कि हम सब क्या कर रहे हैं। वो किसी वजह से खामोश है और गार्ड्स को भी अगर उसने वहाँ पर तैनात किया है तो उसके बारे में भी उसने कुछ सोचा होगा। हदायत शाह के कहने पर Behram शाह ने सर असबाब में हिलाया था। जानता हूँ मैं, लेकिन मैं फिर भी इन गार्ड्स को वहाँ पर बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसकी नज़रें हवेली में दाखिल होती हुई हर बच्ची पर थी, जबकि ज़रगाम के सब गार्ड्स औरतों को नज़र उठा कर नहीं देते। मेरा बस चलता तो मैं उसकी आंखें नोच लेता। Behram शाह के सख्त लहजे पर हदायत ने उसके कंधे पर हाथ रखा था। इस गार्ड की ड्यूटी डेरे पर लगा दी है, मेरे आदमी नज़र रखे हुए हैं, बाकी सुबह देखते हैं। बिलाल शाह के कहने पर Behram शाह ने सर असबाब में हिलाते हुए बागौर बिलाल शाह के चेहरे को देखा था। बाद में पूछने का इरादा करते हुए उसने सर झटका था। तुम्हारा दिमाग ख़राब था बिलाल, जो यहाँ इतनी गर्मी में सो रहे थे। बिलाल शाह के पसीने से तर कुर्ते को देखा। हदायत शाह ने डपने के अंदाज में कहते हुए जेब से रुमाल निकाल कर आगे बढ़कर उसके गर्दन और माथे से पसीना साफ किया था। पता नहीं चला लाला कब आंख लगी थी। बेसमेंट से बाहर की जानिब कदम बढ़ाते हुए कहा तो हदायत शाह ने सर नफी में हिलाया था।